अलो एब्रिवान वेल्काम टू लाव कीचेन थम्नेल देखके तो समझी गया होंगे पत्ता गोभी और अंडा से बन रहा है आज के रेसीपी कैसे बनाना है यह देख लेते हैं बिना देर किये एक पत्ता गोभी ले लिया है लगभग एक किलो तक है सबसे पहले इसका जो पत चौप करने के बाद भी हम लोग दूल लेंगे बहुत ही अच्छे से दूल लिया है यहाँ पे सबसे पहले यह डंठल को काटेंगे बहुत लोगों को पत्ता गोभी चाहे कितने अच्छे से बना की उठ दिया जाए उन्हें पसंद ही नहीं आते हैं लेकिन यह रेसीपी ऐ बिला घाइब चॉप कराइब तो इस पाणि अबभाल लेंगे अच्छा यहाँ पर दिख रह है यह रही हूं लेकिन बाद में इक्स्टर और डाल ढई आ था एक जो शूट नहीं को पाया तो आगी के रीशीपी ऐ दिखेंगे यहाँ एक टमाटर, पाच यहाँ पे ले लिया है मिच्चा साद अनुसार्ड और लईसन के कुछ कलिया और अधराग एक इंच. बस बहुत ही कम मसाले से बनाएंगे. सबसे पहले इसे ग्राइंडर में डाल के पेस्ट कर लेंगे पेस्ट यहां पे हो चुके हैं, और क्या लग रहा है है देख लेते है, आलू ले लिया है। मैंने छोटे आईक union का छे और यसे बीज में से कट है रखा है, ऐसे बड़े बड़े टुक्रों में रखा है, तो देखने में भी आजब में घ्मी है उद्ट चील लिया है सबसे पहले इसमें कट का निशान लगाएंगे ताकि अंदर नमक और जो भी मसाला है उसका फिलेवर बहुत ही अच्छे से जा पाए तो सबसे पहले नमक डाल रही हूं हाप टीजपून से थोड़ा सकम और हाप टीजपून यहां पे हल्दी डाल गे बहुत ही था और हमेरीनेट से मीक्स कर लेते हैं मेरीनेट कर लेते हैं मैर्ीनेट कर के बस 20off weird निटेए और हम लोगrator शुरू करते हैं अब बनाना जिसके लिए मैं ले लिया है करहाई करहाई में डाल रही हूं थोड़ा सा कूकिंग आयल कोई भी कूकिंग वाइल यूज कर सकते हैं तेल जैसे ही ठोड़ा गरम हो जब डाल रही हूं और बहुत ही अच्छे से अच्छे से प्राइख कर लेना है जब तक इस अंड़ के ऊपर कलर ना आ जाये कर रहे हैं अब और झाले और प्लोहने के बाद डाल रहे हूं। मीडियूम फुलम में गैस को रखते हुए अधिन आशे गमाना में तो आश दाल हैlem फोड़ा सा नमक डाल रही हूं याज फ्राई करते ताइम क deben cleaner कर और जल्द से प्याज फ्राई मैं बहसे हैं प्याज प्राई होगे। अब डालव तो इसम रिखे ढ arch के ब्यखें कर दो cidade com a lot बन जाते हैं अब डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी हलुनी के दालने करते हैं अलुमें कटे हैं में सलो नहीं हैना है कोई जकटे यहां पर दो तेज़ पत्ती और एक सुखा मीर्चा मैंने डाल दिया है जैसे की तरगा लगाते हैं और इसी तेल में डाल रही हूँ एक चम्मज जीरा जैसे ही थोड़ा सब्राउन हो जाए अब डाल रही हूँ जो मसाला हम लोगों ने पेस्ट कर लिया था तो अच्छे से मिक्स्ट कर लेना है मसाला को और मसालों को भूनते रहना है मीडियम फ्लेम में करते हुए दो के जगा तीन रोटी तो खाही सकते हैं इतना टेस्टी अगर सब्जी बनेंगे एक चम्मज नमक डाल रही हूँ नमक बिल्कुल ही स्वाद अनुसार एक चम्मज हल्दी और एक बैश वावल में मैंने मसाला रखा थाzek": avoir पानी टाल रही हूं और बहुत अच्छे से मिक्स्ट कर लेना है तो जैसे ही पानी डाल देंगे तो दो के अंदर चूहने लग सेलें है और ना छित्य खाए अच्छे है और बहुत ही ज्यादा छीट रहे है तो इसी लिए मैं ए तो नीचे से जलने शुरू करेंगे तो बहुत ही अच्छे सी यहां पे आप तेख रहे हैं कि तेल छोने लगा है मसाला बहुत ही अच्छे से भून करेंगे तो यहां पे मैं मिक्स्ट कर रहे हूं मुझे पूरा भरोसा है कि यह सबजी आप देखने के बाद रहने ही पाएंगे और मार्केट से आज ही लाएंगे पत्तगों भी और बनाएंगे इसी तरीके से बहुत अच्छे से मिक्स्ट करना यहां पे हो चुके हैं तो अभी ढग देंगे गैस को मीडियम फ्ले में रखती हुए तीन से चार मिनीट के लिए तो जितना इसमें जो पानी है वो निकाल आएंगे गोवी में से जितना भी पानी निकला था वो सूप चुके है अब डाल देंगे पानी पानी दो गिलास तक लगभग यहां पे डाल रही हूँ और बहुत अच्छे से स्पैचुला से मिला लेंगे अच्छा जैसे बहुत ऐसे होते हैं कि बहुत देर हो रहा है इतना टाइम नहीं है तो पेशार कुकर में पत्तक गोवी डाल देना है तो पेशार कुकर में अगर डालना चाहते है टाइम नहीं है तो इस टाइम डाले पानी डालने के बाद और यहां पे दो गिलास में पानी डाला है तो पेशार क अब खोल के चेक कर रही हूं पानी अभी बहुत है तो इसे फिर से ढख देते बीच में एक बाद चला लेना पड़ता है नीचे से चिपके ना तो फिर से ढख देंगे और इसे हूने देंगे तब तक जब तक ये पानी बहुत हद तक सूख न जाए गरम मसाला में मैंने ले है दो छोटी एलाइची तीन लॉंग और एक टुक्रा दाल चिनी का बहुत ही कम मसाला यहां पर ले रही हूं कोई भी ऐसा मसाला नहीं है जो बहुत ज्यादा है बाहर से एक्स्ट्रा है तो यहां पर आभी पानी तो बहुत हद तक कम हो गया है इसे टाइम हम लगों को एक काम करना है जो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है यह डेसी पी और टेस्ट फूल बनाने के लिए इसमें जो आलू का टुक्रा है उसमें से मैं दो टुक्रा यहां पर मैश कर दे रहे हूं तो मैश कर देने से पत्त गोभी और आलू एक साथ में घुल मिल जाते हैं और बहुत ही अच्छा बन जाते हैं यह डेसी पी बहुत ही अच्छे से मिक्स्ट यहां पर कर लेना है डाल दोंगे अंडा यहां पर करके डाल के मिक्स्ट कर लेना है बहुत ही प्यार से मैं एक एक वीडियो बनाती हूं और जब आप सस्क्राइब करते हूं एक एक सस्क्राइ यह बहुत ही जरूरी है लास्ट में पत्ता गोवी जब पकाए जाते हैं तो बहुत ही टेस्ट बनते हैं तो ऐसे एक बार जरूर ट्राइ करके देखना यहां पे सब्जी बहुत ही अच्छे से हो गए है अब डालेंगे गरा मसाला जो हम लगों ने पेस्ट कर लिया था बहु गैस ऑफ किया जाता है तो बहुत ही अच्छे से खुश्बू आते हैं तो डेट सारा गरा मसाला डालने के जरूरत नहीं परते हैं तो यह हो चुके हैं मिक्स्ट करना गैस मैंने ऑफ कर दिया है अभी से बारी है खाने का लेकिन आपको खाने के लिए करना पड़ेगा बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है तो इसलिए लाइक कर दीजिए और कैसा लगा है कॉमेंट करके बताना बिल्कुल ही मत बूलना आप कॉमेंट करते हो तो मुझे पता चलता है कि अच्छा हुआ है या फिर बेकार कैसा लगा है तो मिलते है अगली कोई रेसीपी में आज के लिए इतना ही टाटा बाई बाई टेक यार